हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Guns Akimbo movie को। यह मूवी एक साइंस फिक्शन horror movie है और इस मूवी में हमें दिखाया गया है कैसे जाएगा, इसी बेस पर यह स्टोरी हमें दिखाई गई है। मूवी के स्टार्ट में हम देखते हैं माइल्स को जो एक ऑफिस में काम कर रहा है, बट उसकी ऑफिस में बिल्कुल भी इज्जत नहीं होती है क्योंकि उसे कोई भी नहीं जानता है और वह एक बंदा ऐसा होता है जो बहुत ज़्यादा सीधा होता है, लेकिन उसकी उंगलियां मानो ऐसे काम करते हैं जैसे कोई एआई रोबोट कर रहा हो। उसके बाद हम देखते हैं वह एक ऐसे इंटरनेट साइट पर फंस जाता है जिसका नाम अकीजम होता है। और फिर हम देखते हैं जैसे ही वह अकीजम पर एंटर करता है तो उसके लीडर रेक्टर को पता चल जाता है कि उस पर कोई अभी नया बंदा एंटर हुआ है। फिर माइल्स उस साइट पर चैट करने लगता है और तभी उसका आईपी एड्रेस उसके सामने आ जाता है, जिसे देखकर वह फ़ौरन उस साइट को बंद कर कर अपने लैपटॉप को किनारे रख देता है और फिर वह नोवा के बारे में सोचने लगता है। और तभी अचानक से उसका दरवाज़ा कोई खटखटाता है और वह फ़ौरन से अपने से जग कर जाकर दरवाजे को खोलता है। जैसे ही दरवाजे को खोलता है तो उसके सामने रेक्टर होता है और रेक्टर को देखकर उसकी आंखें तन जाती है। दरअसल ये उसी साइट का मालिक है जो एक बहुत ही बड़ा डॉन है। और फिर रेक्टर माइल्स से कहता है क्या तुम मेरे गेम को ज्वाइन करना चाहोगे, पर माइल्स मना कर देता है और कहता है मैं तो सिर्फ आईडी को चेक कर रहा था। और तभी हम देखते हैं कि रेक्टर को इस बात से गुस्सा आ जाता है और वह उसे बेहोश कर कर उसके हाथ में दो गन को फिट कर देता है और यहाँ से उसकी ज़िंदगी बदलने वाली थी। और फिर हम देखते हैं उसके दोनों हाथों को, उसके दोनों हाथों में दो बंदूकें फिट होती हैं जो उन राइटर के आदमियों ने किया होता है। राइटर उससे बदला लेना चाहता था और फिर उसके गेम पर डाल देता है और फिर एक बंदी को उसके मारने के लिए भेजता है और उस बंदी का नाम निक्स होता है। निक्स एक बहुत ही अच्छी किलर होती है, वह भी इस साइट में बहुत सालों से काम कर रही है। दरअसल ये एक ऐसी साइट है जिसमें किलिंग गेम चलता है और इसकी बहुत सी ऑडियंस लोगों को लाइव मरता हुआ देखना बहुत ज़्यादा पसंद करती है। और माइल्स को मारने का काम निक्स को दिया जाता है। निक्स उसके मारने के लिए जैसे ही उसके ऊपर गोली चलाती है तो माइल्स फ़ौरन खिड़कियों से कूद कर वहाँ से भाग जाता है और उसकी वीडियो ड्रोन में रिकॉर्ड हो जाती है। सभी लोग माइल्स को देखकर बहुत ज़्यादा हंस रहे होते हैं, इसलिए डायरेक्टर फैसला करता है कि अब किसी को भी लाइफ ना दिखाकर सिर्फ और सिर्फ माइल्स को ही दिखाया जाएगा। और फिर हम देखते हैं कि माइल्स जैसे ही पुलिस वालों के पास जाता है तो पुलिस वाले उसकी मदद करने के बजाय यह सोचते हैं कि उसके पास गन है और वो हमें मारने आ रहा है, इसलिए वह फ़ौरन उसके ऊपर गन चलाने वाले होते हैं। लेकिन इससे पहले माइल्स उन पर गोली चला देता है, जिसकी वजह से एक पुलिस वाला घायल हो जाता है और फिर माइल्स वहां से भाग जाता है। वह नोवा के पास कॉल करता है और नोवा से कहता है कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, लेकिन वह नोवा की गाड़ी में जाकर चुपचाप बैठ जाता है और पीछे निक्स आ रही होती है। निक्स माइल्स को जैसे ही मारने वाली होती है तो वह नोवा से कहता है कि फ़ौरन कार से यहाँ से चलो। और फिर रास्ते में आगे जाकर वह अपने हाथों के बारे में जैसे उसे बताता है तो नोवा बहुत डर जाती है और उसके आंखों में एक स्प्रे कर कर वहाँ से भाग जाती है। और यह सब माइल्स देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, इसलिए वह फैसला करता है कि मैं अपने आप को शूट कर लूँगा। और वह अपने आप को जैसे ही शूट करने वाला होता है तो उसे एक भिखारी रोक लेता है। और इधर नोवा भी पुलिस वालों के पास मदद मांगने के लिए आई होती है और वह उन पुलिस वालों से कहती है कि माइल्स एक ऐसी साइट पर फंस गया है जिसे बचाना आपका काम है और निक्स को काफ़ी सालों से पुलिस वाले ढूंढ रहे थे, इसलिए वह फैसला करते हैं कि हम माइल्स का पीछा कर कर निक्स को बचाएंगे क्योंकि निक्स माइल्स को मारना चाहती है और यह बात नोवा को पता होती है। फिर माइल्स अपने ऑफिस जाता है और वहां अपने दोस्त से मदद मांगता है उस साइड से बाहर निकलने के लिए और अपना डाटा को साफ कराने के लिए। पर तभी वहां पर निक्स आ जाती है और वहां पर हकदड़ मच जाती है। वहां पर सभी लोगों पर गोली चलती है जिसमें कि माइल्स का बॉस मारा जाता है और फिर माइल्स फ़ौरन वहाँ से निकलकर निक्स से बचते हुए कार में बैठ जाता है और अपनी कार को बहुत तेज भगाने लगता है। और निक्स जैसे ही उसे मारने वाली होती है तो वह फ़ौरन वहाँ पर एक टैंक फोड़ देता है जिसमें से बहुत सारी आग निकलती है, जिसे देखकर निक्स सहम सी जाती है। दरअसल बचपन में उसके साथ एक्सीडेंट हुआ था और जैसे ही निक्स आग को देखती है तो उसके अंदर के बचपन का वह हादसा याद आने लगता है, इसलिए वह स्टॉप जैसे ही होती है तो वहाँ से माइल्स फ़ायदा उठाता है और भाग जाता है। यह देखकर रेक्टर को काफ़ी गुस्सा आता है और फिर हम देखते हैं जब वहाँ से माइल्स गुजर रहा होता है तभी दो गैंग आपस में डील कर रहे होते हैं और वह लोग जैसे ही माइल्स को देखते हैं तो उन्हें लगता है यह पुलिस का आदमी है, इसलिए वह उस पर गोली अटैक करते हैं। पर माइल्स को मारने का काम निक्स का होता है, इसलिए निक्स उन सभी को मार देती है और माइल्स मौके का फ़ायदा उठाकर वहां से भाग जाता है। पर उसे आगे जाकर पुलिस वाले पकड़ लेते हैं और उसे लेकर जाने लगते हैं। माइल्स पुलिस वाले से कहता है, प्लीज़ मेरे हाथों को सही करो, मेरे हाथों की मदद करो। पर पुलिस वाले ऐसा करने से मना कर देते हैं और वह माइल्स को चारा बनाकर निक्स को पकड़ना चाहते हैं, क्योंकि निक्स को वह बहुत सालों से ढूंढ रहे हैं और उसे अरेस्ट करना चाहते हैं। पर हम देखते हैं जैसे ही वो लोग आगे निकलते हैं तो दूसरा डिटेक्टिव उस ऑफिसर को मार देता है और माइल्स को लेकर सीधा रेक्टर के पास जाने वाला होता है। तभी रेक्टर उसे वीडियो कॉल करता है और उससे कहता है कि नोवा मेरे कब्जे में है, अगर तुमने निक्स को नहीं मारा तो हम लोग नोवा को मार देंगे। यह सुनकर माइल्स को चिंता होती है और माइल्स फैसला करता है कि वह अब किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ेगा। तभी उसके सामने में निक्स आ जाती है और वह माइल्स को मारने वाली होती है। उससे पहले माइल्स एक प्लान बनाता है और वह निक्स को समझा देता है, पर इस प्लान के बारे में रिक्टर को बिल्कुल भी पता नहीं होता है। और फिर हम देखते हैं कि निक्स माइल्स को शूट कर देती है और रिक्टर को लगता है कि माइल्स मारा गया और सभी ऑडियंस को भी लगता है कि माइल्स मारा गया और सभी ऑडियंस काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। रिक्टर भी बहुत ज़्यादा खुश होता है। और जिस समय नाइल्स को गोली लगती है उस समय एक करोड़ ऑडियंस ऑनलाइन होती है उस साइट पर। यह बात बहुत ही बड़ी होती है क्योंकि एक करोड़ ऑडियंस किसी को भी लाइव नहीं देख सकती। और इधर हम देखते हैं कि नाइल्स मरा नहीं होता है, उसने सिर्फ मरने का नाटक किया होता है और निक्स को उसने पहले ही समझा दिया था कि तुम मेरे सीने पर गोली मारना, और उसने एक बुलेट प्रूफ जैकेट पहन रखी थी। और फिर हमें दिखाते हैं माइल्स का प्लान। दरअसल जिस ऑफिसर ने माइल्स को अरेस्ट किया होता है वह निक्स का बाप होता है और यह बात माइल्स को पता चल जाती है और वह निक्स को सब कुछ सच सच बता देता है। और उसके बाद निक्स रेक्टर से बदला लेने के लिए तैयार होती है क्योंकि उसने ही उसके बाप को मरवाया होता है, इसलिए वह उसकी मदद करती है और माइल्स के साथ जाकर रेक्टर के उस वेबसाइट के ठिकाने पर अटैक कर देती है। वहाँ पर बहुत से गार्ड्स होते हैं जो उसे मारने के लिए बिल्कुल रेडी होते हैं, पर निक्स मार मार कर लोगों को इतना ज़्यादा एक्सपर्ट हो गई थी कि उसे रोकने वाला वहाँ पर उसके मुकाबले का कोई भी नहीं होता है। निक्स के पास बहुत सारी गन होती हैं, वह अपनी बहुत सी चुनिंदा गनों को ले जाकर उन सभी लोगों पर अटैक कर देती है और उसकी तीन पीढ़ी में सेना होती है, वह सभी लोगों को समाप्त करते हुए आगे बढ़ रही होती है। लेकिन तभी रेक्टर के दो मशहूर किलर आ जाते हैं जो निक्स को मारना चाहते हैं और निक्स की दोनों उंगलियों को काट कर अलग कर देते हैं, लेकिन निक्स फिर भी हार नहीं मानती। वह थोड़ा सा नशा करती है और उसके बाद वह उन दोनों आदमियों का ठिकाने लगा देती है। फिर हम देखते हैं वो लोग थोड़ा और आगे जाते हैं तो वहाँ पर एक बुरी तरीके से वो लोग फंस जाते हैं क्योंकि सामने बहुत सारे आदमी होते हैं और वह उन्हें बिल्कुल भी आगे बढ़ने नहीं दे रहे होते हैं। तभी निक्स फैसला करती है और वह माइल्स से कहती है कि तुम्हें मेरे लिए रेक्टर को मारना होगा और मैं जाकर इनका सफाया करती हूँ। वह अपनी दोनों गन को लेती है और अपने आप पर बम लगाकर उस लोगों के बीच में जाने लगती है। जैसे ही वह सही जगह पहुंचती है अपने आप को ब्लास्ट कर लेती है और देखते ही देखते उसका पूरा शरीर फट कर बम के तरीके अलग अलग छिधर जाता है और वहाँ के सभी गार्ड्स मारे जाते हैं। अब एक भी गार्ड जिंदा नहीं बचा था, सिर्फ और सिर्फ रेक्टर और नोवा ही बचे थे।
रिक्टर ने नोवा को पकड़ रखा था और वह इस पर छत के ऊपर होता है और तभी उसके पीछे माइल्स भी वहां पर पहुंच जाता है। पर माइल्स के पास जो हथियार उसके हाथ में लगे हुए थे उसमें गोलियां खत्म हो गई थी, इसलिए माइल्स को अब हैंड टू हैंड फाइट करनी थी। पर माइल्स ने पहले कभी फाइट नहीं की थी और रिक्टर के पास इस बार गन भी होती है, इसलिए रिक्टर उसे आसानी से हरा सकता था और सभी ऑडियंस देख रही होती है। इस समय अलाइव दो करोड़ लोग उसे देख रहे होते हैं और यह बात माइल्स को पता होती है, इसलिए माइल्स उन सभी को गाली देता है और कहता है कि तुम लोगों की वजह से हमारे लोगों की ज़िंदगी बर्बाद हो गई है। और तभी हम देखते हैं कि वह रिक्टर से सोलो फाइट करता है और रिक्टर को आसानी से हरा देता है। उस रिक्टर को मारने के बाद उसे ऐसा लगता है कि यह काम खत्म हो गया है, पर दरअसल ये काम खत्म नहीं हुआ होता है। उसके बाद हम देखते हैं कई साल बाद अब रिक्टर इन्हीं लोगों को मारने का काम कर रहा है और इसकी ज़िंदगी काफ़ी बदल चुकी है और वह एक प्रोफेशनल किलर बन चुका है। इसी के साथ यह मूवी एंड होती है। आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।